Hi, this is N H Green from Green English. आज हम SENTENCE शुरू करेंगे। जब भी हम बोलते हैं या लिखते हैं, शब्दों का इस्तेमाल करते हैं ताकि दूसरे उसे समझ सकें, लेकिन सिर्फ शब्द ये काफ़ी नहीं है, उनका एक निश्चित ऑर्डर होना चाहिए जिससे वह अर्थ बना सके। ऐसे ही शब्दों के समूह को हम SENTENCE वाक्य कहते हैं। Definition, a group of words which makes complete sense is called a sentence. A group of words so arranged as to make complete sense is called a sentence. A meaningful group of words which makes complete sense is called a sentence. Example, he goes to market. He एक word, goes एक word, to एक word, market एक word. ये चार अर्थ वाले शब्दों को सही क्रम में लगाने से बना है। अगर इसे हम मार्केट, टू, गोज ही बोलें तो अर्थ निकालना मुश्किल हो जाएगा। कैसे हम खुद को एक्सप्रेस करते हैं यह एक एग्जाम्पल में देखते हैं। There are four seasons in India. They are summer, rainy, winter and spring. Every season has its own charm and beauty. During the summer, the sun is very hot. Roads become dry and dusty. यहाँ पर हमने खुद को एक्सप्रेस करने के लिए पांच वाक्यों का इस्तेमाल किया। इसी तरह बोलने और लिखने में हम SENTENCES का इस्तेमाल करते हैं। जिस तरह दुनिया के सारे अंग्रेजी शब्दों को हम आठ भागों में बांटते हैं, उसे हम PARTS OF SPEECH कहते हैं। इस पर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो भी बनाई है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। उसी तरह दुनिया में बोली या लिखे जाने वाले सारे अंग्रेजी वाक्यों को हम सिर्फ पांच भागों में या मॉडर्न ENGLISH GRAMMAR में चार भागों में बांटते हैं। है ना आश्चर्यजनक? और English sentence of English language सिर्फ चार या पांच भागों में। Sentences are of five types. First, assertive sentence और स्टेटमेंट्स और डिक्लेरेटिव SENTENCE. हिंदी में उसे हम विधिवाचक कहते हैं। इंट्रोगेटिव SENTENCES और क्वेश्चंस, प्रश्नवाचक, IMPERATIVE SENTENCES और COMMAND, आदेशात्मक, ऑप्टेटिव SENTENCES और विश और डिजायर, इच्छार्थक, और EXCLAMATORY SENTENCES और एक्सक्लेमेशन, विस्मयार्थक।
असर्टिव SENTENCES और STATEMENT और डिक्लेरेटिव, सबसे पहले इनके मीनिंग को हम समझते हैं डिक्शनरी के द्वारा। असर्टिव का मतलब होता है expressing your opinion clear and firmly so that people listen to you और do what you want, यानी स्पष्ट और दृढ़ता से अपनी राय व्यक्त करते हुए ताकि दूसरे जो है उसे सुने, समझे और करें। Statement something that you say और राइट स्पेशली फॉर्मली, यानी कथन, कही या लिखी बात। डिक्लेरेटिव कथात्मक, a statement in the form of a declaration, घोषणा के रूप में कोई भी कथन। अब इसकी डेफिनेशन को हम देखते हैं। Those sentences which simply affirm और डिनाई समथिंग, यानी स्वीकारते हैं और नकारते हैं, are called assertive sentences. A sentence that makes a statement is called an assertive sentences. यहाँ पे जो है मोहन, जैसे एग्जाम्पल में हम लें, Mohan is a boy, milk is white, I can do it. इन तीनों वाक्यों में अफर्मेशन यानी स्वीकारना है। Mohan is not a student, milk is not red, I can not do it. लेकिन इन तीनों वाक्यों में जो हम देख रहे हैं डिनाई या निगेशन है। वाक्य जो है नेगेटिव में है, नेगेटिव के लिए नॉट का प्रयोग किया गया है। असर्टिव SENTENCES जो होते हैं दो तरह के होते हैं, फर्स्ट अफर्मेटिव और पॉजिटिव। जिन वाक्यों का कथन स्वीकारात्मक स्वीकार किया जाए, a sentence which affirms is called affirmative. Example, I am writing, you are going, Rajkumar is playing. ऐसे SENTENCE में मुख्य रूप से पहले सब्जेक्ट आते हैं। सब्जेक्ट जो किसी भी वाक्य का करने वाला डूअर होता है, फिर वर्ब, फिर अदर वर्ड्स और अंत में फुल स्टॉप। यानी subject plus verb plus other words plus full stop. यहाँ वर्ब में helping verb plus main verb हो सकते हैं, या सिर्फ हेल्पिंग वर्ब हो सकता है दूसरे वर्ड्स के साथ, या मेन वर्ब हो सकता है बिना हेल्पिंग वर्ब के। अब एग्जाम्पल हम देखते हैं, he is a student. ही जो है यहाँ पे सब्जेक्ट है, is verb है, और ए स्टूडेंट जो है अदर वर्ड्स है, और फुल स्टॉप यहाँ लास्ट में हम जरूर लगाएंगे। Manjeet eats a mango, Manjeet subject, eats जो है वर्ब और मैंगो जो है अदर वर्ड्स है। Same as Raghu is playing football, यहाँ रघु सब्जेक्ट, is जो है हेल्पिंग वर्ब है, प्लेइंग मेन वर्ब है, फुटबॉल जो है अदर वर्ड्स है, और फिर हम फुल स्टॉप का इस्तेमाल करेंगे।
नेगेटिव, ऐसे वाक्यों का कथन नकारात्मक होता है। A sentence which denies is called negative statements. ऐसे वाक्यों में नो, नॉट या नकारात्मक वाले दूसरे शब्दों का, जैसे नेवर, नथिंग, नीदर इत्यादि आते हैं। जैसे Ravi is not a good boy, you are not playing, he does not go there, Manjeet never comes here, nobody can do it. तो यहाँ पे नॉट है, नेवर है और नोबडी है। ऐसे वाक्य जो है मुख्य रूप से तीन तरह के होते हैं, या अफर्मेटिव को तीन तरह से हम नेगेटिव में चेंज कर सकते हैं। पहला, वैसे वाक्य जिसमें हेल्पिंग वर्ब रहे। हेल्पिंग वर्ब में टू बी में is, are, am, was, were, to have में has, have, had, modal verb shall, will, can, may, must, should, would, could etcetera, plus not, not यहाँ हेल्पिंग वर्ब के बाद प्लस मेन वर्ब या दूसरे वर्ड्स जो हैं वो रह सकते हैं, प्लस फुल स्टॉप। जैसे अफर्मेटिव में ही इज अ स्टूडेंट और नेगेटिव में हम he is not a student, यहाँ पे नॉट जो है ऐड कर रहे हैं, ही सब्जेक्ट है, इज हेल्पिंग वर्ब है, नॉट नेगेटिव वर्ड है और स्टूडेंट अदर वर्ड्स है। I have done this affirmative हुआ, I have not done this, तो यहाँ पे आई सब्जेक्ट है और हैव जो है हेल्पिंग वर्ब है, नॉट नेगेटिव वर्ड, डन आपका मेन वर्ब और दिस जो है अदर वर्ड्स, और लास्ट में हम फुल स्टॉप हम लगाते हैं। दूसरा, वैसे वाक्य जिसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं रहते हैं उनमें हेल्पिंग वर्ब लगाकर नॉट हेल्पिंग वर्ब के बाद ऐड करते हैं। ऐसे मुख्य रूप से दो तरह के वाक्य हो सकते हैं। पहला सिंपल प्रेजेंट टेंस, जैसे ही गोज टू और दिल्ली। दूसरा जो हुआ सिंपल पास्ट टेंस, जैसे ही वेंट टू दिल्ली। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस में जो है डू, डू या डज, इनके बाद हम नॉट लगाकर नेगेटिव SENTENCE बनाते हैं। डू का प्रयोग जो है हम आई, वी, यू, दे, दो या दो से ज़्यादा नाम हो तो वहाँ पे जैसे अनीस एंड मंजीत, और डज का प्रयोग जो है हम he, she, it, one name, nobody, anybody, और इसमें हम वर्ब से जो है एस या ई एस को हटा देते हैं। जैसे ही गोज देयर, तो ही गोज देयर में he does not go there, does not को हम डजेंट भी लिख सकते हैं और डजेंट हम प्रोनाउंस इसे करेंगे। वी प्ले फुटबॉल, तो वी के बाद डू लगेगा, नॉट प्ले फुटबॉल।
Did not और डिडंट का प्रयोग जो हम सिंपल पास्ट टेंस में नेगेटिव बना, बनाते समय करते हैं और we to को we one बना देते हैं। He went to Mumbai, went को यहाँ पे we one करेंगे और did not, जैसे he did not go to Mumbai. और तीसरे जो है नेगेटिव सेंस वाले वर्ड्स को जोड़कर हम नेगेटिव बनाते हैं। ये वर्ड्स जैसे SENTENCE के शुरू में जैसे nobody can do it, none of them can do it, neither he nor she can complete it. तो यहाँ पे नो बडी, नन और नीदर जो है पहले आए हुए हैं। SENTENCE के बीच में भी हो सकते हैं, जैसे he never speaks like this, तो यहाँ नेवर बीच में, they hardly come here, hardly भी बीच में है। SENTENCE के अंत में भी आ सकते हैं। Yesterday I went nowhere, you did nothing, तो nowhere nothing, you did nothing को हम you didn't did anything भी बना सकते हैं। इंटरोगेटिव sentences और questions. A sentence that ask a question is called an interrogative sentence. जिस वाक्य द्वारा कोई प्रश्न पूछा जाए और वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह हम लगाते हैं। Example, is Delhi a big city, where are you going. Interrogative sentences जो है पांच तरह के हो सकते हैं या इन्हें हम असर्टिव से इंट्रोगेटिव पांच तरह से बना सकते हैं। First, yes no question. Helping verb को सब्जेक्ट से पहले रखते हैं। Simple present and simple past में do, does और डिड को क्रमशः पहले रखकर क्वेश्चन बनाते हैं। ऐसे क्वेश्चंस का आंसर जो है हाँ या ना में होता है, इसलिए इन्हें यस नो क्वेश्चन कहते हैं। जैसे are you ready, do you know, did he go, can you do it for me. दूसरे तरह के जो SENTENCES में मिलते हैं देखने को वो डब्ल्यू एच क्वेश्चंस होते हैं। ऐसे क्वेश्चंस डब्ल्यू एच वर्ड्स जैसे who, which, whom, whose, how, when, why, where, what आदि से शुरू होते हैं और इनके बाद हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट और अदर वर्ड्स और क्वेश्चन मार्क्स लगा रहता है, जैसे what does he do, how are you. तीसरे तरह के जो क्वेश्चंस वो क्वेश्चन टैग होते हैं। क्वेश्चन टैग का प्रयोग अपनी बात कह चुकने के बाद उसे कंफर्मेशन के लिए एक छोटा सा वाक्यखंड जो है जोड़ देते हैं। अफर्मेटिव SENTENCE में helping verb plus not plus subject, जबकि नेगेटिव SENTENCE में हेल्पिंग वर्ब प्लस सब्जेक्ट जोड़ देते हैं। जैसे he has done this, ये अफर्मेटिव SENTENCE है, इसमें नेगेटिव वर्ड जोड़ेंगे हैजंट ही और प्रोनाउन का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन टैग को हम आ, किसी दूसरे वीडियो में देखेंगे। He has not done this, ये नेगेटिव SENTENCE है, यहाँ पे हैज ही को हमने ऐड किया।
चौथे तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वो रेटरिकल क्वेश्चंस होते हैं। ये क्वेश्चन वाले जो SENTENCE वहाँ इस्तेमाल होते हैं जहाँ पूछने वाला जवाब चाहता ही नहीं है, बल्कि अपने बातों पे जोर देने के लिए करता है। जैसे have you ever seen a lion, it's so very of fierce animal. पांचवें तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं उन्हें हम इन्फ्लेक्शन क्वेश्चंस कहते हैं। ये जो है आवाज़ के लय में बदलाव लाकर हम करते हैं। इस तरह के क्वेश्चन बोलने में ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं क्योंकि इनकी बनावट सेम सेम अफर्मेटिव SENTENCE की तरह होती है। बस अंत में लिखने में क्वेश्चन मार्क्स रहता है, लेकिन ये लिखने में कम इस्तेमाल होते हैं और ये बोलने में हाव भाव से प्रकट होते हैं। जैसे अगर अफर्मेटिव में मैं बोलूं you have read this book, लेकिन इसे अगर मैं क्वेश्चन में बोलूंगा तो you have read this book, Rohan can do it, Rohan can do it. Imperative sentence और command, a sentence that expresses an order, request, advice, entreaty और prohibition is called an, uh, imperative sentence. यहाँ पे जो है ऑर्डर, आदेश, निवेदन, अ, सलाह, इंट्रीटी विनती को बोलते हैं, प्रोहिबिशन किसी चीज़ की मनाही को बोलते हैं, होते हैं। ऐसे वाक्य में जो है सब्जेक्ट you छुपा होता है और अंत में फुल स्टॉप जरूर इसमें इस्तेमाल होता है। एज जैसे come here, love your country. हमें मेनली पांच तरह के वाक्य जो है IMPERATIVE SENTENCE में देखने को मिलते हैं। पहला, वर्ब के साथ दूसरे वर्ड्स जुड़े होते हैं, जैसे come here, shut the door. दूसरा, do not या डोंट से शुरू होते हैं जिसमें मनाही होती है, जैसे don't go there, don't take, uh, tea now. और तीसरे तरह जिसमें प्लीज़ और काइंडली जुड़ा होता है, ऐसे वाक्य में प्लीज़ या काइंडली जो है शुरू में होते हैं। Please come back soon, please don't drink wine here. चौथे जो होते हैं लेट से शुरू होने वाले, लेट से या लेट, अ, नाउन प्रोनाउन not से शुरू होने वाले, जैसे let us play. यहाँ पे जो है हम प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव, अ, फॉर्म इस्तेमाल करते हैं, ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन इस्तेमाल करते हैं। इसकी जानकारी हम, अ, प्रोनाउन में लेंगे। Let Ravi to do it, not जब इस्तेमाल होता है तो let him not go out, या हम don't let him go out भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये बहुत कम इस्तेमाल होता है और ये लेस एक्सेप्टेबल है।
प्लीज़ और काइंडली भी जो है लेट वाले लेट वाले वाक्यों में हम लगा सकते हैं, जैसे please let him come in. और पांचवें तरह के जो वाक्य देखने को मिलते हैं वो है IMPERATIVE SENTENCE को जब हम ज़ोरदार बनाते हैं तो उसमें उसे डू से हम शुरू करते हैं। जैसे डू कम यानी जरूर आना, डू ब्रिंग अ पेन जरूर एक कलम लाना। Optative sentence, a sentence that expresses wish, prayer, bless और कर्स। इसमें कामना, प्रार्थना, आशीर्वाद और अभिशाप होता है। जैसे may you succeed, may he pass the examination, may you succeed तुम सफल हो, may he pass the examination वह एग्जामिनेशन पास करें, may God help you, may God save people. यहाँ विश, प्रेयर और ब्लेस है। May he die, may a dog bite him, यहाँ कर्स है। मे ही डाई वह मर जाए, may a dog bite him उसे एक कुत्ता काट ले। ऑप्टेटिव जो SENTENCE है प्रायः मे से शुरू होते हैं और अंत में जो है नोट ऑफ एक्सक्लेमेशन मार्क्स जो है रहता है। कुछ वाक्यों में जैसे मे छिपा भी रह सकता है, फिर भी भाव में परिवर्तन नहीं होगा। जैसे गॉड ब्लेस यू, यहाँ पे मे गॉड ब्लेस यू की जगह गॉड ब्लेस यू है। God save the king, may God save the king की जगह गॉड सेव द किंग है। कभी-कभी ऐसी इच्छा या कल्पना जो पूरी ना हो सके तो इफ के बाद सब्जेक्ट और वर या हैड का प्रयोग किया जाता है। अगर इफ को हटा दिया जाए तो वर और हैड जो है सब्जेक्ट से पहले आ जाते हैं। जैसे if he were a king, काश वह राजा होता। Were he a king, if he had a plane, had he a plane. Exclamatory sentence और exclamation, a sentence that expresses some sudden और स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स, जैसे joy, sorrow, pain, surprise, praise, contempt और shame of the mind is called exclamatory sentence. इसमें खुशी, दर्द, आश्चर्य, प्रशंसा, तिरस्कार और शर्म यहाँ पे है। जैसे hurrah we have won the match, oh you did a blunder. यह SENTENCE जो है दो तरह से हो सकते हैं। पहला, इसमें इंटरजेक्शन के बाद हम एक्सक्लेमेशन मार्क्स लगाते हैं, जैसे alas she is no more, no more. अब इंटरजेक्शन जो वर्ड्स इस्तेमाल में आते हैं वो निम्नलिखित हैं, जैसे ओह, अलास, फाई फाई यानी छी छी, हश, चुप चुप, एक्सीलेंट, ब्रेवो, शाबाश, शेम लानत है, पुह राम राम, ग्रेट हेवेंस हाय भगवान।
दूसरे तरह के जो होते हैं उसमें व्हाट, अ या एन नाउन इस्तेमाल होते हैं या व्हाट ए एन के साथ एडजेक्टिव नाउन इस्तेमाल होते हैं, जैसे what a flower, what a lovely flower. और सच ए एन के साथ नाउन या सच ए एन के साथ एडजेक्टिव या नाउन इस्तेमाल होते हैं, जैसे such a flower, such a lovely flower. और हाउ सो के साथ जो है एडजेक्टिव या एडवर्ब इस्तेमाल होते हैं और इनके अंत में एक्सक्लेमेशन मार्क्स होते हैं, जैसे how miserly he is, so miserly he is. उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको SENTENCE पे काफ़ी अच्छी लगी।